एक गव में एक कुमार रहता था वो मिट्टी के बरतन और खिलोने बनाया करता था और उसे सहर जाकर बेचा करता था जैसे तैसे उसका गुजारा चल रहा था एक दिन उसकी बीवी बोली कि अब यह मिट्टी के खिलोने और बरतन बनाना बंद करो और सहर जाकर कोई नौकरी ही कर लो क्योंकि इसे बनाने से हमारा गुजारा नहीं होता काम करोगे तो महिने के अंत में कुछ धन तो आएगा कुमार को भी अब ऐसा ही लगने लगा था पर उसको मिट्टी के खिलोने बनाने का बहुत सोब था लेकिन वह हालात से मजबूर था और वह सहर जाकर नौकरी करने ल पर उसका मन अभी भी अपने चाक और मिट्टी के खिलोने में ही रहता था कभी कभी उसके मन में विचार आता कि वह यह नौकरी को छोड़ दे लेकिन फिर हुआ अपने परिवार के बारे में सोचने लगता है काफी दिनों तक ऐसा ही चलता रहा फिर धीरे-धीरे समय जब वह मिट्टी के खिलोने को बनाया करता था ऐसे ही काफी दिन बीटते गए एक दिन सहर में जहों वह काम करता था उस मालिक के घर पर उसके बच्चे का जन्मदीन था उसने उस कुमार को भी बुलाया था कुमार ने सोचा वहाँ पर तो सभी महगे महगे तोफे लेकर आएंगे मेरे पास तो इतना धन भी नहीं है कि मैं कोई अच्छा सा तोफा लेकर जा सकूँ फिर उसके दिमाग में खायाल आया कि क्यों न मैं मिट्टी का खिलोना बनाओं और उस बच्चे के लिए लेकर जाओं वैसे भी हम गरीबों का तोफा कौन देखता है यह सोचकर तब मिट्टी का खिलोनों ले गया वहां जाकर उसने खाना खाया और थोड़ी देर बान सभी लोग उस बच्चे का तोफा देखने लगे तभी उसके मालिक के बेटे और जो भी बच्चे वहां आये थे उनको उस कुमार के लाए तोफा को देखा और उन्हें पसंद आ गय और सब जीत करने लगे कि उनको वैसा ही खिलोनों चाहिए सब एक दूसरे से पूछने लगे कि यह तोफा लाया को तब किसी ने कहा कि यह तोफा आपका नौकर लाया सब हैरां पर बच्चों के जीत के लिए मालिक ने उस कुमार को बुलाया और पूछा कि तुम यह खिलो कुमार बोला मालिक यह कोई महगा तौफा नहीं है यह मैंने खुद बनाया है गाउं में यही बनाकर मैं गुजारा करता था लेकिन उससे घर नहीं चलता था इसलिए आपके यहां नवक्री करने आया हूँ मालिक सुनकर हैराण हो गया और बोला कि तुम यह खिलवने और बना सकते हो तुम मेरे लिए और भी खिलवना बनाओ मालिक ने सोचा क्यों न मैं इस खिलोने का वेपार करूं और सहर में बेचू यह सोचकर उसने कुमार को खिलोने बनाने के काम में लगा दिया और बरले में अच्छी तनख्वा और रहने के लिए घर भी दिया यह सब पाकर कुमार और उसका परिवात बहुत खुश था और कुमार को उसका मनपसंद काम भी मिल गया दोस्तों इस कहाने से हमें क्या सीख मिलती है इस कहाने से हमें सीख मिलती है अगर अपने पास हुनर हो तो इंसान कभी भी किसी भी परिस्थिती में उस हुनर से अपना जीवन सुखी से बिता सकता है और अपना इस दुनिया में नौम कमा सकता है